So till now we have seen problems based on the type f inverse and f of theta जहाँ पे हमारे पास यहाँ पे किसी function का inverse था यहाँ पे वही function था मान लीजिए और यहाँ पे हमारे पास एक theta था या फिर हमने बोला बाहर हमारे पास एक function था अंदर हमारे पास एक inverse था और यहाँ पे एक value थी और वो सारे के सारे एंगल्स या फिर सारी के सारी वेल्यूज हमारी क्या थी? डिफाइंट थी जो हमने पहले पड़ी हुई हैं जैसे थीटा हमेरा हमेशा 360 से कमी था तो हमने वहाँ पे quadrant rule को इस्तिमाल किया था और अपने answers को बड़े अराम से निकाला भी था और कुछ answers को वहाँ से reject भी किया था बट नाउ वे विल सी जब हमारा यहाँ पे थीटा 360 से बड़ा हो जाएगा तब हमें क्या करना है? या फिर यहाँ पे कुछ negative चीज़े आ जाया है तब हमें क्या करना है? जो हमने प्रिवस के भी देखा था तो इसके लिए आप लोगो को सारे के सारे 11th class के trigonometry वाल चेक्टर के formula पता होने चाहिए जैसे हमारे पास जो formula थे माल लिजे हमारे पास था sin of minus theta जो होता है, वो होता है minus का sin theta. शղिरली सब का जो था answer वो था- सब कुछ बस cos of minus theta जो हमारे पास था, वो था ास cos theta और sec of minus theta जो हमारे पास था sec theta. सिमिलरी हम लोग सारे formula चीचले है जैसे हम ने levar से cafथा हमारे पास cos theta और sec of minus theta जो हमारे पास था वो था sec theta. Similarly हम लोग सारे formulae सीखा था sin pi plus theta का formula क्या होता है? ऐसी हमने सब में सीखा था इस चीज को. So, सारे formulae आपके पास tips पर होने चाहिए ताकि आप लोग सवालों को easily कर सकें और अपने यहां वाले part को simpler forms में तोड सकें. चेक है? आपके पास यह formula होना चाहिए, प्लस में आपके पास यह भी formula पता होने चाहिए, आपको pi minus theta वाला formula, 2 pi plus theta का formula पता होना चाहिए, आपको 2 pi minus theta का formula पता होना चाहिए आप लोग को हर एक trigonometric ratio के अंदर, सिर्फ यही नहीं, आप लोग को पता होना चाहिए, मालने जी अगर आपके पास sign में यहां के कोई सभी multiple आता है pi का और आता है theta, तो वो भी आपके पास tips पे होना चाहिए, आल राइट, so I will suggest कि आप लोग पहले इन सारे के सारे formula को एक बार revise कर लें, and then video को आगे proceed करें, अगर आपको नहीं भी आता है, तो कोई बात नहीं, हम लोग examples में हर एक चीज़ को फिर से जरूर देखेंगे, all right, शलिए देखते हैं हम लोग इसे कुछ examples, so let's see our example, we have to evaluate sine inverse sine pi by 4, ठीक है, तो mind में आपको एक बात रखनी है कि आप लोग sine inverse से sine को तभी cancel out करें, जब आपका यह जो बचा हुआ angle है, वो sine inverse की principal value branch में लाई करें, okay, so cut करने से पहले आप mind में वेल देखिए, कि जब यह cut होगा, तो आपके पास आएगा pi by 4, और क्या pi by 4 आपका minus pi by 2 से लेके pi by 2 में लाई करता है, तो आप खुद देखिए, obviously यह होता है 45 degree, यह होता है 90, यह होता है 90, तो 45 degree लाई करेंगा इसके अंदर, because, okay, because 45 यह सिंटर्म में लाई करता है, all right, so आप इसको बोल से directly, कि sine inverse sine pi by 4 can be written as pi by 4, pi by 4 lies in this interval, okay, so cut करने से पहले आपको mind में करना है कि क्या cut करने के बाद जो angle हमें मिल रहा है, वो angle उसकी principal value branch में exist कर रहा है, अगर कर रहा है, तो वही हमारा answer है, अगर नहीं कर रहा, then हमें उस angle को convert करना पड़ेगा, ठीक है, फिलाल के लिए यही question है आप लोग होगा है, इसको आप लोग होगा है, इसको आप लोग नोट डाउन करने, so let's see our next question, we have to evaluate sine inverse sine 3 pi by 5, all right, mind में कर रखना है हमें, sine से sine cancel out हो जाएगा, और हमारे पास angle के आएगा 3 pi by 5, but क्या 3 pi by 5 हमारा sine inverse x की principal value branch में लाई करता है, इसको observe करते हैं लोग, 3 pi by 5 का मतलब कितना होता है, तो आप लेखिए, pi by 5 का मतलब होता है, 180 upon 5, it means 36, and 36 times of 3 is what, 108 तो 108 हमारा angle है, और हमारे पास जो interval होता है वो होता है, minus pi by 2 से लेके pi by 2, यानि कि minus 90 से लेके 90 तक का interval 108 तो इसमें लाई ही नहीं करता है, इसका मतलब हम यहाँ पे इन दोनों functions को यहाँ पे हटानी सकते ओके, सो हमें कुछ और काम करना पड़ेगा, alright, सो देखिए अब हम लोग क्या काम कर सकते हैं, क्या हमारे पास कोई भी तरीका है इस angle को किसी छोटे एंगल में represent करने का, ध्यान से देखिए, यह है आपके पास 108 एंगल, तो obviously यह वाला एंगल आपका लाई करेगा second quadrant के अंदर, because यह होता है 0, यह होता है 90 and यह होता है 180, तो 108 यहीं कहीं पे लाई करेगा, second quadrant में है, और second quadrant में आप आते कैसे हैं, whatever देखिए, तो क्या हम इसको लिख सकते हैं, sine inverse and then sine we can write this angle as pi minus, because pi minus करेगी, आप second में आएंगे, अब देखना पड़ेगा आपको कि इसका base angle किया है, alright तो अगर हम यहाँ पे simply pi by 5 ही कर दे तो हमें मिलेगा 5 minus 1 is 4 by 5, जो कि यहाँ पे answer नहीं आएगा यहाँ पे लाना हमें 3, तो यहाँ में करना पड़ेगा 2 pi by 5 easy है, देखे जान से यह हो जाएगा 5 pi, 5 pi जो 2 pi जाएगा तो बचे का 3 pi और आप 1 में 5 और 2 pi by 5 का मतलब कितना होता है यह होता है 36, 36 का दूने कितना होता है 72, और 72 आपके पास acute angle भी है सो हम इसो को गलती में नहीं बोल सकते है alright, सो यह आपके पास हो जाएगा कितना, we can write sine inverse and this whole thing can be written as sine 2 pi by 5, why? विकाज आपको पता है कि sine pi minus theta का जो answer होता है, वो sine theta ही होता है, ओके ठीक है, यह बात भी नहीं रिखनी है आप लोगों now ध्यान से देखिए, क्या मैं इसको इससे cancel out कर सकता हूँ कर सकता हूँ, बशर्ते यह वाला angle आप लोगों का sine inverse x की principal value branch में लाई करें तो 2 pi by 5 यह होता है आपका 70, अभी हमने का निकला, 72 degrees 72 degrees, क्या यह minus 90 और 90 के बीच में आता है हाँ, obviously आता है, because 72 यहां कहीं होगा 90 यहां पर, ओके सो हम बोल देंगे, यह cancel out होगे कितना देदेगा आपको 2 pi by 5, ऐसा क्यों हुआ ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि 2 pi by 5 आपका belong करता है किस से, minus pi by 2 से लेके pi by 2 के बीच में, all right so इसको आप लोग कट कर दीजेगा यह सारा बाट रख पाड़ था, यह इस question का required solution है, इसको please आप लोग note down कर ले so let's see our next example we have to evaluate sine inverse, sine 7 pi by 6, so mind में गया आएगा हमारे, हम लोग sine inverse को sine से cancel out कर दें, but हमारा answer तभी valid होगा, जब यह वाला angle हमारा, sine inverse x की principal value branch में आई करेगा तो हम क्या बोल सकते प्रवट देखिए, यह हो जाएगा, sine inverse, यह हो जाएगा only, 7 pi by 6, all right, तो आपको पता है pi by 6 का मतलब होता है, 30 degrees और 7 times हो गया तो यह हो जाएगा 210 degrees okay, आपकी जो sine की branch होती है वो होती है, minus 90 से लेके 90, 210 तो far away है बहुत, तो इसका मतलब यहाँ पर हम लोग इसको cancel out नहीं कर सकते तो हम लोगो कुछ करना पड़ेगा, जिसकी बिदर से हम लोग इस angle को convert करें किसी smaller angle में, all right so we can write it as sine inverse sine, ध्यान से देखिए 210 degrees का angle जो है आपका वो आएगा 3rd quadrant में 3rd quadrant में आप आते हैं, pi प्लस करके so एक और सीज़ देखिए, यह है आपका 180, 180 से कितना extra है तो यह है आपका 30 degrees, तो हम बोल सकते है sine pi plus what, pi by 6 आप यहाँ से भी कर सकते हैं इसको देखिए, pi by 6 आपका base angle था आपने base angle लिखा यहाँ पे आप कौन सा ऐसा multiple है, जो 7 के आसपास है इसका तो first multiple है और यह एक extra है तो यहाँ हो जाएगा 6 pi plus 1 यानिकि 6 pi plus 1 है 7 pi by 6 all right, तो ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या आप हम लोग इसको sine inverse यहाँ हो जाएगा अब हम तब को पता है कि sine pi plus theta जो होता है sine pi plus theta जो होता है वो होता है third quadrant में और third quadrant में sine होता है negative तो यह हो जाएगा minus का sine pi by 6, all right अब ध्यान से देखिए आप लोग sine inverse को sine से cancel out नहीं कर सकते because यहाँ पे negative sine लगा हुआ है तो आपको इस negative sine को adjust करना पड़ेगा previously हमने बहुत सारे examples में देखा है कि जब कभी भी sine के साथ यहाँ पे negative sine लगा हुआ हो तो आप इसको लिख सकते है sine inverse what sine of minus pi by 6, okay ऐसा क्योंकि आपने आपको पता है क्योंकि sine minus theta जो हमारे पास होता है वह होता है minus theta तो यह हो जाएगा यहाँ पे इस form में था हमने इसको इस form में लिख दिया ठीक है और यहाँ पे चेंडिस बैसे क्या हुए था तो यहाँ हुआ था हमारे पास sine pi plus theta जो हमारे पास होता है वो होता है minus का sine theta, okay तो यह हमने लिख दिया यहाँ पर भी नाव एक चीज देखिए साइन वर्स से साइन को हम कैंसल आट रहने ही कोशिश करते हैं हमारे पास आएगा माइनस का 30 डिग्रीज क्या माइनस का 30 डिग्रीज माइनस 90 से 90 के बीच में लाई करता है हाँ अबिसली करता है हम इसको बोल सकते हैं यह cancel out हो जाहेully यहाँ बचेगा मायनस का पाई बाई शिक्स और ये आंसर वैलिड क्यों है विकॉश्थ माइनस का पाई बाई शिक्स बिलॉंक करता है ग्रीज साइन इर्स साइन रिज साइन धर्स So let's see our next question, we have to evaluate sine inverse sine 13 pi by 7, all right, so हम लोग यहाँ पे sine inverse से sine को cancel out कर सकते हैं, बशरते, यह angle हमारा sine inverse x की principal value branch में लाई करना चाहिए, यह angle हमारे पास actual में है कितना, तो माल लिजे मुझे angle यह evaluate करने का मन नहीं कर रहा, तो देखे 13 upon 7 का मतलब होगा लगभग 2 pi के आसपास का नमबर, यहाँ हो जाएगा 2, 1.9 something आएगा, यह हो जाएगा 2 pi के आसपास का नमबर, यानि कि यह तो हमारे पास 360 के आसपास का नमबर, फ़ड़ा कम करने जिए आप लोग, 343 30 के आसपास का नमबर है मानने जिए वह तो 330 तो हमारे पास sin inverse x की पिस्पर ब्रांच में लाइग नहीं करता, तो हम लोग इसको break करेंगे किसी smaller angle में, all right, तो क्या हम इसको बोल सकते हैं, sin inverse as it is, यह हो जाएगा हमारे पास sin, then ध्यान से देखिए, मुझे बताएं आप लोग, आपका base angle माल लेजिए, आपका pi by 7 है, तो 7 का ऐसा कौन सा multiple है, 13 के आसपास का है, वो है 2, यानि कि यहाँ हो सकता है 14, and 14 में से हमें एक करना पड़ेगा minus, सो हम लगा दिया हमने minus, twice of लगा दिया हमने pi, ध्यान से देखिए, 7 times of 2 is 14, 14 minus 1 is 13 pi, बैसे हमने हमारे पास आएगा, अल्राइट, नाओ, यह आपको कह सकते हैं हम लोग इसको, sin inverse, यह हो जाएगा हमारे पास sin as it is, and what is sin 2 pi minus theta, तो हम ऐसा करने पर आते हैं, fourth quadrant में, और fourth quadrant में हमारे sign होता है negative, तो यह हो जाएगा minus का sin theta, all right, तो यह हो जाएगा minus का sin only pi by 7, ठीक है, now इस sign से आप इस inverse को cancel out नहीं कर सकते, because यहाँ लगा हुआ है negative sign, तो आपको इसको adjust करना पड़ेगा, previous हमने बहुत सारे examples में step proportion किया है, तो यह हो जाएगा sin inverse, sin और angle adjust के साथ हो जाएगा यहाँ आपे, minus का pi by 7, all right, now sin inverse से sign कर सकता है बशरते, यह जो angle आपके पास आया है, यह angle आपका minus 90 से लेके 90 के बीच का angle होना चाहिए, all right, तो ध्यान से देखिए, 180 upon 7 कीजिए आप लोग, तो यह हो जाएगा twice, यानि के 2, and then यह हाएगा 4, 25 point something आपके पास आएगा, जो की obviously lie करता है, minus 90 से 90 की बीच में, तो आप इसको बोल सकते है, this implies that only minus का pi by 7, ऐसा क्यों हुआ, since minus का pi by 7 आपका belong करता है किस से, minus के pi by 2 और pi by 2 से, all right, so यह इस question का required solution है, इसको please आप लोग note down कर लें, so let's see our next example, we have to evaluate sine inverse sine 17 pi by 8, all right, तो हम लोग sine inverse से sine को cancel out कर सकते हैं, बशरते, यह angle हमारे फास जो आएगा, वो angle, sine inverse x की, principal value branch में लाई करना चाहिए, observe करता हम लोगे, इसको एक बार, आप इस pi को भूल जाए अबी, अगर आपने सिर्फ इसको evaluate के है, तो आपके पास आएगा 2 point something pi, 2 point something pi का मतलब लगबग 2 pi मान लेजिए, आप लो, 2 pi का मतलब होता है, 360 और 360 तो बहुत दूर होता है, हमारे पास, minus 90 से लेके 90 के, बीच में नहीं होता है, तो, all right, तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा, इसको हम बोल सकते है, sign inverse and this can be turned as sign, अब हमें काम क्या करना है, अब हमें इस angle को break करना है, किसी smaller angle में, all right, तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपके पास base angle है, pi by 8 का, so आप लोग नहीं सकते हैं, यहाँ पे pi by 8, और मैंने आपको सिखाया हुआ है, कैसे आप लोग लिखते हैं, इस value को break करके, तो pi by 8 है आपके पास, 8 का ऐसा कौन सा multiple है, 17 के आज़ पास ही, तो वो है two multiple, दो बार में 16 होता है आपके पास, और उसके बार 17 है तो extra है, यह extra का मतलब, प्रस लगा दिया, आप लोगों नहीं आप ठीक है, नाओ फटाफट देखिए, आप solving करने दे सकते हैं, यह हो जाए 16 pi, 16 pi plus 1 is 17 pi by 8, तो बिल्कुल सही आपने ब्रेक किया है इसको, नाओ यह कहे जा सकता है, sine inverse, हम सबको पता है कि sine of, 2 pi plus theta करने पे आप जाते हैं, 2 pi plus theta करने पे आप जाते हैं, first quadrant में, और first quadrant में सब कुछ positive होता है, 2 pi लगा है, तो changes video में तो यह हो जाएगा, sine theta only, so we can write it as sine pi by 8, now we can cancel out the effects of sine inverse and sine, but याद रखिएगा, अगर यह pi by 8 आपका लाई करना चाहिए, minus 90 से लेके 90 के बीच में, all right, so pi by 8 कितना होता है, वैसे तो pi by 8 होता है, 180 आप 1 में 80 के देख लिजी आप लोग, 2 आएगा यहाँ पे, then 2 आएगा यहाँ पे, तो आप लोग इसको आगे बढ़ा सकते हैं, 22 point something आ रहा है, obviously 22 point something, minus 90 से 90 के बीच में आ रहा है, then आप लोग इसको cancel out कर सकते हैं, और आप बोल सकते हैं, यहाँ पे pi by 8 इसका answer है, ऐसा क्यों होँआ, because pi by 8 आपका बिलॉंग करता है, किस से minus pi by 2 से लेके, pi by 2 के इंटरेवल के बीच में, all right, so यह इस question का होगे required solution, इसको please आप लोग note down कर लें, so let's see our next example, we have to evaluate sine inverse, sine and then minus 17 pi by 8, तो previous question में हमने देखा था, यहाँ पे अगर 17 pi by 8 था, तो हमने solve गया था, चेक है, तो यहाँ देखे धहां से, यहाँ पे आपके पास sine inverse sine, minus का 17 pi by 8, तो sine inverse से sine के effect cancel और दरूर हो सकता है, लेगिन क्या जो angle हमारे पास आया, वो angle sine inverse X की principal value branch में लाई करता है, तो इबर चेक करता है मिस्रीज को, तो अगर हमने इसको ही सिर्फ देखा, तो यह हमारे पास आयागा 2 point something pi, minus में 2 pi का मतलब होता है, minus का 360 degree, और minus 90 से वो बहुत ज़्यादा पीछे है, तो हम लोग इसको accept नहीं कर सकते, तो हमें इसको लिखना पड़ेगा break करके, अब क्योंकि यहाँ पर angle ही negative में है, तो हम लोग concept लगा सकते हैं, यहाँ पर कौन सा, कि sine of minus theta जो होता है, वो minus का sine theta होता है, इस concept को हमने यूज किया यहाँ ठीक है, तो हम यहाँ यूज कर सकते है, sine inverse as it is, and then this whole thing can be written as, minus का sine 17 pi by 8, all right, now आप लोग तो आप इसको cancel out भी नहीं कर सकते हैं, विकॉज यहाँ negative sine लगा हुआ है, तो कोशिश करने हैं आपको, कुछ भी करके आप लोग को पहले इस angle को, part by part में break करना पड़ेगा, all right, ठीक है, तो यह हो जाएगा हमारे पास, sine inverse as it is, and then negative sine को ऐसे रखे, देखिए, previous questions में हमने ऐसे सवाल जरूर किये थे, जहाँ हमने फिर से minus sine को अंदर लेकर आगे थे, बट वहाँ पे हमारे पास जो angle बन रहा था, वो angle उस integral में लाई जरूर कर रहा था, यह angle lie नहीं कर रहा है, इसलिए हम इस खोड़ा reverse order में कर रहे है, back-tagging हम लोग कर रहे हैं आपे, तो हमने यहाँ पे negative sine को बहाँ निकाल दिया, minus sine अभी भी यहाँ पर है, क्या हम इसको break करके किसी smaller angle में ले सकते हैं, जहां से देखिए, तो अभी हमने किया है sine, इसको हम बोल सकते हैं 2 pi and then plus में pi by 8, because यह हो जाएगा 16, 16 plus 1 is 17, 17 upon mate आ रहा है बिल्कुल हमारे पास, now we can write it as sine inverse, negative sine को आप लोग ऐसी रखें, 2 pi plus करने पे आप आते हैं first quadrant में, और first quadrant में sine होता है positive, तो यह हो जाएगा सिर्फ plus का sine, and then वो acute angle कौन सा है आपका, pi by 8, आसे हमने क्यों किया, because हम पता है, sine 2 pi plus theta equals 2 होता है, sine theta तो यह हमने अपलाई किया है यहाँ पे, now again देखिए आप sine से sine नहीं कट से कर सकते, because यह negative sine लगा हुआ है, तो अब हम लोग इसको adjust करेंगे अंदर के side, so यह हो जाएगा हमारे पास sine inverse, and then sine minus का pi by 8, alright, द्यान से देखें, क्या हम लोग यहाँ पे sine से sine कांसल आप कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, बशरते, यह angle लाई करना चाहिए, यह angle अक्षिल में है कितना देखते हैं एक बार हम लोग, तो 180, अब उन में 8 का मतलब हो जाएगा 2, and then 22 point something, तो हम लोग इसको बिल्कुल बोल सकते हैं कि यह हमारा लाई कर रहा है, minus 10 से 90 के बीच में, तो हमने इस हो कर दिया, cancel out, और यह हमारे पास हो जाएगा minus का pi by 8, यह answer क्यों आया, because minus का pi by 8 हमारा बिलॉंग करता है, minus pi by 2 से लेके pi by 2 के बीच में, आल राइट, तो हमने कुछ basic type देखे, जो हमारा sine inverse, sine and then किसी angle के format में था, अब उन लोग next questions को लेखते हैं,